हेलो बच्चों, आज जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जिसको मैं बोलता हूँ एक्सट्रीमली वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही बहुत जो है महत्वपूर्ण टॉपिक है endomembrane system. Endomembrane system अगर सही आप हमसे बात करेंगे तो मैं ये कहूँगा कि the cell unit of life में अगर सबसे अगर इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो ENDOMEMBRANE SYSTEM है, क्योंकि वो ENDOMEMBRANE SYSTEM है जो तकरीबन <coughs> हर CELL में उसका फंक्शन ही इंपॉर्टेंट है CELL के सर्वाइवल के लिए, जिसको ईएमएस सिस्टम कहते हैं, जिसको ईएमएस सिस्टम कहते हैं, यानी कि मेम्ब्रेन सिस्टम, लेकिन इंडो अंदर, मेम्ब्रेन के अंदर सिस्टम, ENDOMEMBRANE SYSTEM. तो जब मैं बात करता हूं ENDOMEMBRANE SYSTEM की, ये सिस्टम बड़ा अच्छा लगता है मुझे, क्योंकि ये सिस्टम जो है ना सिंक्रोनाइज्ड है, एक तरतीब में, तरतीब बोलते हैं ना, स्टेप बाय स्टेप होता है। एक्चुअली ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, कार्गो सिस्टम भी कहते हैं या ट्रैफिकिंग सिस्टम का, ये protein trafficking, lipid trafficking system है। तो आज इस सिस्टम की बात करेंगे, अब वो भी बिल्कुल एकदम, अ, लिमिटेड टू NCERT के, not more than this, NCERT के ही जितने टॉपिक है। तो ENDOMEMBRANE SYSTEM की अगर बात करें तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये लिखा हुआ हूं जेल वी, जेल वी, ये ENDOMEMBRANE SYSTEM में जो आता है वो यही आते हैं। अब ये जेल वी है क्या, तो इसको इजी करने के लिए जेल GOLGI apparatus या गोल्जी बॉडी या Golgi complex, endoplasmic reticulum, lysosome and vacuole. Okay दोस्तों, ये चार ऐसे सिस्टम हैं, चार, फोर, फोर, ये चार आपके सिस्टम जिसको हम बोलते हैं ऑर्गेनेली सेल्स के अंदर, ये सिस्टम ही ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट है। तो पहला क्वेश्चन जो है, अगर एक तो आपका यही प्रिपेयर हो गया कि ENDOMEMBRANE SYSTEM कौन सा है, जेल जो बालों में लगाते हैं जेल, और कौन सा जेल वी या five, that is Golgi, endoplasmic reticulum, lysosome and vacuole, vacuole, vacuole. Okay, endomembrane system. अब ये सिस्टम है क्या, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है। अब इस, इसको हम लोग कैसे जो है ना खेल खेल में समझा जाए, बिल्कुल आसान तरीके से, खेलते खेलते रहे और उसके बाद उसी खेल खेल में इसको बड़ी आसानी से हम समझ जाते हैं। तो आइए जो है मैं ENDOMEMBRANE SYSTEM को जो है उसको कोशिश करूंगा कि एज मच एज आसान तरीके से समझा सकूं।
दोस्तों ये आपका मिस्टर यूकैरियोटिक CELL है। ओके, यूकैरियोटिक CELL क्या है? यूकैरियोटिक CELL है, नो डाउट, क्योंकि सारे ऑर्गेनेली इसी में होंगे। अब यार ये एक क्वेश्चन आता है, दिमाग में आना चाहिए कि ऑर्गेनेली क्या है। ऑर्गेनेली आपको मालूम है कि CELL के अंदर जो है ऑर्गेनेली है, जैसे Endoplasmic reticulum, गोल्जी बॉडीज, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, ये क्या है? डिफरेंट ऑर्गेनेल है, ठीक है। तो ये एक्चुअली ऑर्गेनेल हम किसको बोलेंगे? ऑर्गेनेल हम उसको बोलेंगे जो वो CELL के अंदर वो स्ट्रक्चर, वो स्ट्रक्चर जो मेटाबॉलिकली एक्टिव हो, जो जिंदा हो, जिसमें कुछ काम हो, हो रहा हो, उसको हम लोग बोलते हैं CELL ऑर्गेनेली। CELL के अंदर ऑर्गेन, ऑर्गेनेली होता है, mitochondria, endoplasmic reticulum, Golgi bodies होता है, नो डाउट। अब ये जो ऑर्गेनेली है इसके अंदर मेटाबॉलिक जो एक्टिव होता है, तो साइटोप्लाज्म में वो सारे स्ट्रक्चर, वो सारे स्ट्रक्चर साइटोप्लाज्म में, जैसे न्यूक्लियस, ये क्या आपका न्यूक्लियस है। उसके बाद जो है आपका क्या आता है, Endoplasmic reticulum है, endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum. उसके बाद अगर आप देखें तो आपका क्या आता है, Golgi apparatus, Golgi apparatus, Golgi apparatus, ये एक ऑर्गेनेली है। अगर आप उसके बाद आप देखेंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया, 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 ठीक है। उसके बाद देखेंगे क्लोरोप्लास्ट प्लांट में फोटोसिंथेसिस। तो दोस्तों ये कहानी जो है ना, तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि CELL की ऑर्गेनेली है क्या। ये CELL के ऑर्गेनेली है और ये कहाँ है, साइटोप्लाज्म है, और ये मेटाबॉलिकली एक्टिव है, इसमें काम हो रहा है, ये इसमें फंक्शन हो रहा है, इसमें, इसमें फंक्शन हो रहा है, तो ये मेटाबॉलिकली एक्टिव है ये ऑर्गेनेली। तो ये जब एक्टिव है ना, इसी को CELL की ये ऑर्गेनेली है, न्यूक्लियस है, ये है, ये सारा काम कर रहा है। तो CELL के अंदर जितने भी ऑर्गेनेली है वो जो मेटाबॉलिकली एक्टिव हो, जो एक्टिव हो, जिंदा हो, काम कर रहे हो, फंक्शन कर रहा हो, तो उसको हम ऑर्गेनेली बोलते हैं। तो ये खेल जो है ना ENDOMEMBRANE SYSTEM का, Golgi, endoplasmic reticulum, lysosome, vacuole, इन्हीं ऑर्गेनी का खेल है इसमें। ओके, चलिए तो हम लोग जो है इसको इसका जो है फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यानी कि बेसिक कॉन्सेप्ट समझते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट की आखिर ये सिस्टम है क्या चीज। ये आपका ये न्यूक्लियस है, नो डाउट हर आदमी जानता है न्यूक्लियस है। ये न्यूक्लियस मैं आपको बताऊं, ये न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होते हैं, 46 क्रोमोसोम जैसे ह्यूमन है वैसे ही यूकैरियोट। ये जो क्रोमोसोम्स होते हैं आपको पता है, ये क्रोमोसोम्स ये, ये ठीक है, डबल स्ट्रक्चर उसके अंदर डीएनए होता है। क्या होता है दोस्तों? Double structure DNA, double structure DNA, okay, double structure DNA. Double structure DNA में आपको मालूम है ये एरिया जो है, सपोज करिए ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, यानी कि ये एरिया, ये जीन जो है वो ट्रांसक्राइब्ड हो रहा है, और वो जो है ट्रांसक्राइब्ड होके आपको क्या बना रहा है? एमआरएनए। क्या बना रहा है? एमआरएनए। ये यहाँ से ट्रांसक्राइब्ड हुआ, इसका डिटेल हम बाद में बताएंगे, बट जब ये ट्रांसक्राइब्ड होता है तो ये आपका क्या? MRNA, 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 okay. क्या है ये दोस्तों? ये आपका निकला mRNA, mRNA, messenger RNA, messenger RNA, ठीक है। एक्चुअली होता क्या है मैसेंजर आरएनए? अब ये जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, और ये आपका क्या है? ये आपका न्यूक्लियस है। ये किसकी अब बात कर रहे हैं? न्यूक्लियस की, न्यूक्लियस की, न्यूक्लियस की। इस न्यूक्लियस के पास जो है ना, सबसे जो करीब ऑर्गेनेली है, जो सबसे करीब, इसका जो सबसे करीब दोस्त है, जो बिल्कुल जो है ना इससे अटैच्ड है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से, बिल्कुल एक तरह समझ लीजिए ये अटैच्ड है, ये एक चादर कवरिंग है, ये आपकी कवरिंग है, ये बिल्कुल जो है, ये आपका जो है ना, ये ENDOPLASMIc RETICULUM जो है, ये देखिए, ये ENDOPLASMIc RETICULUM, ये ENDOPLASMIc RETICULUM जो है बिल्कुल इससे जो है बिल्कुल इसको कवर किए हुआ है चारों तरफ से, कवर किए हुआ है चारों तरफ से, चारों तरफ से। ये, ये है आपका, ये तो आपको एक तरह से एनाटॉमिकली करेक्ट नहीं है, लेकिन इस सिर्फ जो है समझाने के लिए ये है, ये है, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे ही जो है ना बैक साइड में पूरा का पूरा जो है, मतलब ये पूरा जो है कवर किए रहता है, पूरा कवर किए रहता है, पूरा कवर किए रहता है। मैं इसका एक पोर्शन आपको दिखा रहा हूँ, पूरा कवर किए रहता है।
इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो न्यूक्लियस के सबसे करीब है ENDOMEMBRANE SYSTEM में, वो क्या है? वो है ENDoplasmic reticulum. Reticulum क्या है बच्चों? रेटिकुलम। रेटिकुलम। ये जितना आपको लग रहा है कि ये स्ट्रक्चर ऐसा है, तो ये उतना ही आसान स्ट्रक्चर है, ये इतने आता है। एक्चुअली हकीकत में अगर आप जो है ना ENDoplasmic reticulum CELL के अंदर जो है, अगर इसका इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से, अगर आप इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से इसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखते हैं ना, तो पता है कैसे दिखेगा? एक बाउल में एक अंदर जो है बॉल डाल दीजिए, बॉल, बाउल में बॉल, बॉल, तो वो बॉल जो है ना, जैसे ये बाउल है आपका, फॉर एग्जांपल ये अगर आपका बाउल है, बाउल है, ठीक है, ये आपका बाउल है, और इस बाउल में जब आप इसमें बॉल डाल देते हैं, ये बॉल इस तरह से, ये बॉल, ये सपोज करिए बॉल है, ये बॉल है इस बाउल में, तो ये आपका न्यूक्लियस हो जाता है और ये आपका ENDoplasmic reticulum जो है आपको इस तरह का जो है दिखता है। इसको मैं और आपको दिखाता हूँ, क्योंकि, अ, ज़्यादातर जो है ना लोग इसके जो है स्ट्रक्चर में ज़्यादातर लोग कंफ्यूज करते हैं, तो कंफ्यूज नहीं करना है। एक्चुअली क्या है ENDoplasmic reticulum, मैं आपको बताऊं। देखिए endoplasmic reticulum, okay, actually endoplasmic reticulum जो है वो एक नेटवर्क है। ENDoplasmic reticulum का क्या मतलब है आपका, जैसे कि ये आपका एंडोप्लाज्मिक क्या है, रेटिकुलम है, ये है आपका एंडोप्लाज्मिक ईआर, मतलब ENDoplasmic reticulum. रेटिकुलम जो होता है वो एक तरह से नेटवर्क कहलाता है। क्या कहलाता है? नेटवर्क। ये देखिए ये क्या है, नेटवर्क है, नेटवर्किंग है, इसकी नेटवर्क है, देख रहे हैं ये नेटवर्क है, ठीक है। तो और इसके अंदर बीच में जो है, जो आपका क्या होता है वो न्यूक्लियस है। ये बीच में क्या है आपका, वो न्यूक्लियस है, बीच में क्या है आपका, वो न्यूक्लियस है।
ये जो ENDOPLASMIC RETICULUM है, ये जो ENDOPLASMIC RETICULUM है, ये फोल्ड है, fold, fold in the sense कि ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। क्या है? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर। क्या है? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। ये इसके फोल्डिंग को आप बात करेंगे। सबसे पहले तो ये है ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। ये ENDOPLASMIC RETICULUM, ENDOPLASMIC RETICULUM, यहां पे मैं आपको बताऊं इसके दो इंपॉर्टेंट हिस्से हैं, टाइप्स हैं। एक तो ये टाइप है कि जो हिस्सा, जो हिस्से पे राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ये देखिए, यानी कि अगर मैं इसको राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ये राइबोसोम्स है, राइबोसोम्स, राइबोसोम प्रेजेंट होता है, वो हिस्सा रफ ENDOPLASMIC RETICULUM कहलाता है, रफ वाला, रफ वाला। ऑफ कोर्स जिस पे नहीं प्रेजेंट होगा, जिस हिस्से में प्रेजेंट नहीं होगा, जिस हिस्से में प्रेजेंट नहीं होगा वो स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM कहलाता है। तो दो टाइप हो गया, एक रफ टाइप का हो गया, एक स्मूथ टाइप का हो गया, एक स्मूथ टाइप का हो गया। तो ये जो नेटवर्किंग है ना दोस्तों, ये ट्यूब जो है, ट्यूबिंग जो है, ये होल न्यूक्लियस के चारों तरफ जो है ये ENDOPLASMIC RETICULUM इसको कहा जाता है, कहा जाता है। ओके, अब ये जो ट्यूब है, ट्यूब, तो अब क्या होगा, अब इसको हम यहाँ पे जो है कंपेयर करते हैं, उसको हम ये करते हैं। तो हम यहाँ पे अगर मैं इस तरह से एक बात कहूँ कि सपोज करिए कि ये जो है आपका नेकलेस है, सपोज करिए ये आपका नेकलेस है, ये क्या नेकलेस है आपका, इस नेकलेस में जहां जहां, नेकलेस में जहां जहां आपका राइबोसोम्स वाला हिस्सा होगा, क्या होगा, राइबोसोम, यानी कि जहां जहां पे हीरा जड़ा होगा इस नेकलेस पे, सपोज करिए नेकलेस है, जहां जहां पे ये हीरा जड़ा होगा, हीरा, ये हीरा जड़ा होगा, ठीक है, ये जड़ा होगा, वो एरिया, वो एरिया और न्यूक्लियस के साथ में जो है ना, आपको मैं बताऊं, साथ में जो होता है वो ज़्यादातर जो इसके साथ अटैच होता है वो एरिया जो है वो हीरे से जड़ा होता है, हीरे से जड़ा होता है, जड़ा होता है। तो दोस्तों ये जो एरिया है ENDOPLASMIC RETICULUM का, ये एरिया जो है, ये जो है वो रफ, रफ ENDOPLASMIC RETICULUM है। क्या है? रफ, रफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? रफ ENDOPLASMIC RETICULUM. क्या है दोस्तों? Rough endoplasmic reticulum. और ये भी रफ है, ये क्या है? ये भी रफ है। अब होता क्या है कि और जो एरिया, जो एरिया, जो एरिया, जो area, let me draw in a more extensive way, वो एरिया वो एरिया जिसमें नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है, ये जैसे नहीं है, इन इस हिस्से को, इस हिस्से को जहां पे राइबोसोम्स नहीं है, राइबोसोम्स नहीं है, आपको सिर्फ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा। ये ट्यूब है, ट्यूब, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा, ये ट्यूब जहां पे राइबोसोम नहीं है, जहां कोई हीरा नहीं गड़ा गया है, जड़ा गया है, तो ये जो नेकलेस में जो हिस्सा होगा जिसमें हीरे नहीं लगे हुए हैं, ये जो है ना स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM, क्या कहलाएगा? स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM. ये स्मूथ होगा। स्मूथ इसीलिए होगा, स्मूथ क्यों होगा? क्योंकि इसमें राइबोसोम नहीं है, और राइबोसोम क्या ग्रेन्यूल होता है, ग्रेन्यूल, तो इसलिए ग्रेन्यूल की वजह से ये जो है इंडो रफ वाला जो है वो ग्रेनुलो, ग्रेनुलोसाइट, ग्रेनुल, ग्रेनुल्स होता है ये, ठीक है। ये क्या होता है? ग्रेनुल्स इसमें होते हैं। तो ये क्या है? ग्रेनुलर है, ग्रेनुलर। और ये किसमें आ जाता है? ए ग्रेनुलर, ए ग्रेनुलर, ए मतलब एब्सेंट, इसमें ग्रेनुल्स नहीं है। ग्रेनुल्स किसकी वजह से है? राइबोसोम की वजह से है। किसकी वजह से? राइबोसोम की वजह से है, राइबोसोम की वजह से। तो EMS system, endomembrane system, तो ये, ये आपका ENDOPLASMIC RETICULUM है। अब देखिए, अब जब ये राइबोसोम जो है ना आपका, ये जो एमआरएनए है, एमआरएनए, पता ये एमआरएनए जो है, ये एमआरएनए, ये जैसे इस पे जो है ना, ये एमआरएनए इस पे जाता है, और आपको पता है कि ये एमआरएनए जो है, और या इधर एमआरएनए, ये राइबोसोम है, ये एमआरएनए गया, ये एमआरएनए जो है फिर यहाँ पे ट्रांसलेट होके, यहाँ पे ट्रांसलेट होके फिर एमआरएनए जो है यहाँ पे प्रोटीन बनाता है। क्या बनाता है? प्रोटीन। क्या बनाता है? प्रोटीन। ये सपोज करिए प्रोटीन स्ट्रक्चर है, क्या ये, ये प्रोटीन, प्रोटीन बनाता है, इसमें प्रोटीन बनाता है। क्या बनाता है? प्रोटीन बनाता है, ठीक है, प्रोटीन बनाता है। अब ये, ये पता है ये खास बात क्या है, ये प्रोटीन जो है हमें डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन जो ये प्रोटीन है ना, ये प्रोटीन जैसे ये एरिया है, इस प्रोटीन पे यहाँ पे एंजाइम होगा जो फर्दर जो है ना, फर्दर, फर्दर इस प्रोटीन को, इस प्रोटीन को फर्दर जो है इसके अंदर और इसको रिफाइन करेगा, क्योंकि ये तो क्रूड है, क्रूड वो बाद में बताऊंगा। तो क्रूड है तो इसमें और डेकोरेशन करेगा, इसके अंदर जो है और ज़्यादा इसको रिफाइन करने की कोशिश करेगा, ठीक है, यानी कि इसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करेगा ये ENDOPLASMIC RETICULUM. तो होता क्या जनरली कि सपोज करिए कि यहाँ पे कोई आपका एंजाइम प्रेजेंट है, सपोज करिए, ठीक है, कोई एंजाइम यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, इस हिस्से में वो अपना काम इस पे करेगा उसी तरह से, ठीक है। फाइनली जो है ये प्रोटीन जो है आपका फाइनली फाइनली जो है ये प्रोटीन आपका यहाँ से निकलते हुए इन ट्यूबुलर सिस्टम को वो करते हुए करते हुए करते हुए ट्यूबुलर सिस्टम से, और ये एरिया क्या है, ये एरिया आपका स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM का है, ठीक है। यहाँ से जो ये प्रोटीन निकलेगा और यहाँ से जो निकलेगा वो पता है कार्गो सिस्टम है, वो वेजिकल के फॉर्म में मिलेगा, वेजिकल के फॉर्म में, किसमें, जैसे सपोज करिए ये वेजिकल है, ये बाउंड ऑर्गन, बाउंड ऑर्गेनेल इसको ही बोलिए, वेजिकल है, छोटा सा गोला सा, ठीक है। ये वेजिकल का मतलब क्या हो गया, एक तरह से ये बैग है, क्या है ये, ये बैग है, एक तरह से बैग है, ये, ये बैग है। तो ये क्या है, एक तरह से बैग है, दिस इज योर बैग, ठीक है। इसके अंदर या तो प्रोटीन होता है, प्रोटीन, प्रोटीन होता है, ठीक है। और दोस्तों पता है ये जो स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM है, ये एरिया जो होता है, जो स्मूथ वाला होता है, वो टोटली जो होता है ना वो लिपिड के लिए होता है। किसके लिए होता है, लिपिड सिंथेसिस के लिए। ये देखिए ये चेन है, ये चेन है, ये हेड है, टेल है, ठीक है। तो ये लिपिड के लिए जो होता है बेसिकली, तो, तो या तो इस बैग में, इस वेजिकल में, इस वेजिकल में या तो प्रोटीन कैरी करेगा या तो लिपिड कैरी करेगा, ठीक है। ये सपोज करिए इस, इस वेजिकल में प्रोटीन है, प्रोटीन, और इस वेजिकल में लिपिड है, लिपिड, लिपिड और या स्टीरॉयल, जिसको स्टेरॉयड हार्मोन भी कहें, ठीक है, स्टीरॉल, लिपिड, ये smooth endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum जो है इस एरिया से ये सिंथेसाइज होता है, स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM. जिस सेल्स में स्मूथ, जो सेल्स में लिपिड और ज़्यादा चाहिए लिपिड, उसमें स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM जो है वो ज़्यादा, वो ज़्यादा एरिया कवर करेगा, वो ज़्यादा फंक्शन करेगा, वो ज़्यादा फंक्शन करेगा। लेकिन जिसमें प्रोटीन ज़्यादा चाहिए, प्रोटीन, प्रोटीन ज़्यादा चाहिए, उस सेल्स में, उस सेल्स में ये ज़्यादा एक्टिव होगा रफ ENDOPLASMIC RETICULUM. तो टोटल अगर रफ ENDOPLASMIC RETICULUM देखें तो रफ एंड स्मूथ में तो दो तरह का जो है बैग में ट्रांसफर होता है, प्रोटीन आता है और लिपिड का जो है कार्गो सिस्टम आता है, कार्गो सिस्टम ये आता है, ठीक है, नो डाउट। उसके बाद जो है अगर मैं बात करूं तो अब ये यहां से कहां जाएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये कहां से कहां जाएगा। ये जाएगा आपका दोस्तों गोल्जी में। कहां पे जाएगा? गोल्जी, गोल्जी बॉडीज में।
कहां पे जाएगा? गोल्जी। एक्चुअली क्या होता है ना कि अब ये मशीन है, ये एक एक मशीन से पास होगा ताकि ये और रिफाइन होता चला जाए और बेहतरीन होता चला जाए, और इसकी पैकेजिंग जो है ना, और जैसे लोकल पैकेज है इसका, ये लोकली पैकेज है, लेकिन जब ये जो है इसमें जाता है, ये गोल्जी में, ये क्या है? गोल्जी बॉडीज, गोल्जी, ये क्या? Golgi, Golgi, Golgi bodies, Golgi bodies या GOLGI COMPLEX या गोल्जी बॉडीज या GOLGI COMPLEX या Golgi apparatus बोलते हैं, ठीक है। ये यहां से ये आपकी जो प्रोटीन है, ये जो ब्यूटीफुल प्रोटीन है आपका, जो है शानदार प्रोटीन हुआ, ठीक है, ये प्रोटीन और ये लिपिड यहां से आपको जो है ये इसमें जो है इस वेजिकल के जरिए, तो ये क्या है? ये वेजिकल है। ये वेजिकल को आप खाली वेजिकल कहिए या इमेच्योर कह सकते हैं, वे वेजिकल है लेकिन इमेच्योर या वेजिकल कहिए। अब यहां से जो है ना, यहां से जो आपका निकलता है वो क्या निकलता है, वो आपके जो है बेसिकली जो है बैग निकलते हैं। अगर सपोज करिए एक बैग, मैं अलग अलग कलर से बताता हूँ, एक बैग, एक बैग यहाँ से निकला, एक वेजिकल निकला, ठीक है, वेजिकल निकला जिसके अंदर अगर इंजाइम है, अगर ये सपोज करिए इंजाइम है, सपोज करिए ये इंजाइम है, इंजाइम है, अगर ये क्या है इंजाइम है, एक हो गया इंजाइम, क्या हो गया इंजाइम, ई से इंजाइम, तो ये क्या कहलाएगा? लाइसोजाइम, लाइसोजाइम, ठीक है। यहां से पैकेजिंग जो है, दूसरा जो हुआ आपका वो सपोज करिए दूसरा जो हुआ आपका उस वो जो दूसरी पैकेजिंग हुई, let me put in a different colour, packaging जो हुई यहां से, अगर ये एंजाइम है तो प्रोटीन ही होता था लाइसोजाइम, इसके अंदर जो है ना वेस्ट प्रोडक्ट है, क्या है वेस्ट, क्या है इसके अंदर वेस्ट प्रोडक्ट है, तो इसको क्या बोलेंगे हम, वेस्ट प्रोडक्ट है, तो ये क्या बोलेंगे vacuole, क्या बोलेंगे vacuole, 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 ठीक है। और ये जो बैग बना हुआ है, जो ये वेजिकल है, ये जो वेजिकल है ये मेच्योर वेजिकल है, क्या है मेच्योर वेजिकल, मेच्योर वेजिकल है, क्या है मेच्योर वेजिकल है। तो यार ये कितना खूबसूरत सिस्टम है, सिस्टम।
दुनिया का हर system, economical system, political system, biological system, physical system, universal system, पता है आप कोई भी सिस्टम को ले लो ना, वो ज़्यादातर सिस्टम कोऑर्डिनेटेड वे में होते हैं, सिंक्रोनाइज वे में होते हैं। कोई भी ऐसा सिस्टम ले लो, बॉडी का सिस्टम ले लो, यूनिवर्स का सिस्टम ले लो, सोशल सिस्टम ले लीजिए आप, ठीक है, कोई भी सिस्टम ले लीजिए, everything is a coordinated way, coordinated way, coordinated way. तो इसका मतलब क्या हुआ कि in four cell organelle, four, four, चार CELL ऑर्गेनेली जो हैं, ऑर्गेनेली मिलके चार CELL ऑर्गेनेली का सेट, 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 चार CELL ऑर्गेनेली का सेट मिलके एक सिस्टम बनाते हैं। क्या बनाते हैं? सिस्टम बनाते हैं। लेकिन वो क्या? Coordinated system, coordinated system, coordinated system बनाते हैं, ठीक है। और वो चार ऑर्गेनेली कौन कौन से हैं? पहला ENDoplasmic reticulum, दूसरा गोल्जी बॉडीज अपरेटस या कॉम्प्लेक्स, तीसरा आपका लाइसोजाइम, लाइसोजाइम, और चौथा आपका vacuole, vacuole. तो दोस्तों ये चार CELL ऑर्गेनेली का सेट जो कोऑर्डिनेटेड और सिंक्रोनाइज वे में होता है, उसी को तो हम लोग ENDOMEMBRANE SYSTEM कहते हैं। यही है endomembrane system. These are called endomembrane system. वाह, कैसे CELL के अंदर क्या सिस्टम बना हुआ है, एक के बाद एक के बाद। It looks like very complex, but if you are going to understand in a very clear way, it is very easy. तो देखिए ये कितना आसान है ये system. It is very clear, very pristine, बहुत ही क्लियर है। अब इसको आप देखें अगर, तो ये तो आपका हो गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि पहले हम बता चुके हैं, ये जितने ऑर्गेनेली है ना, ये इसके, ये सिंगल मेम्ब्रेन वाले हैं, सिंगल मेम्ब्रेन से कवरिंग है। They are come under the membranous system है, ये मेम्ब्रेनस सिस्टम है, मेम्ब्रेनस सिस्टम है, मेम्ब्रेनस, मेम्ब्रेनस सिस्टम है, मेम्ब्रेनस सिस्टम है। और कौन सा मेम्ब्रेन? सिंगल मेम्ब्रेन। कौन सा? सिंगल मेम्ब्रेन। ये सिस्टम जो है वो पूरा सिंगल मेम्ब्रेन का है। फिर दिमाग में एक बात आती है, अरे यार डबल मेम्ब्रेन भी तो पढ़ा था हमने, कौन सा? Mitochondria. What is that? Is called mitochondria, chloroplast and peroxisome. तो अगर मैं बात करूं कि ये तो आपका हो गया, लेकिन अगर मैं बात करूं आपका माइटोकॉन्ड्रिया, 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 और आपका chloroplast, chloroplast and peroxisome, peroxisome जो कि ये डबल मेम्ब्रेन वाले थे परऑक्सीजोम, तो परऑक्सीजोम को माइक्रोबॉडीज भी बोलते हैं। माइक्रोबॉडीज क्या बोलते हैं? माइक्रोबॉडीज। तो यार ये क्यों नहीं ENDOMEMBRANE का सिस्टम है? वेरी गुड क्वेश्चन, ये होना चाहिए, क्यों नहीं है ये? वजह बड़ी क्लियर है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये इस सिस्टम के साथ कोऑर्डिनेट नहीं है, सिंक्रोनाइज नहीं है इन सिस्टम के साथ, ये सिंक्रोनाइज नहीं है, ये कोऑर्डिनेट नहीं है, इसलिए this system is not considered as endomembrane system, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया अलग है, क्लोरोप्लास्ट अलग है, पेरोक्सिसोम अलग है, ये कोऑर्डिनेटेड नहीं है, सिंक्रोनाइज नहीं है। तो ईएमएस की कहानी ओवरऑल तो यही है, ENDOMEMBRANE SYSTEM की जो कहानी है, this is the real picture of endomembrane system, real, real picture of endomembrane system. तो हर ऑर्गेनेली जो है ना, organelle, what is organelle? Organelle are those structure, living structure which are metabolically very very active, where in the cytoplasm, that is called cell organelle. ये ऑर्गेनेली जो है ये ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट है, और ये नहीं है अलबत्ता कि हर system endoplasmic reticulum, Golgi body, they are structurally and functionally different, but structurally functionally different, but in a coordinated way, in a coordinated way, that is called endomembrane system, which is, you can say, if you want to remember it forever, gel V, endo, Golgi, lysosome and vacuole. तो ये हमारा जो पार्ट है ना दोस्त, ये पूरा ENDOMEMBRANE SYSTEM का पार्ट है, which is very very beautiful, very elegant, gentle, gentle function. Okay, चले तो ये आपका जो है ENDOMEMBRANE SYSTEM जो है, ये हमने समझ लिया कि ऐसे से ENDOMEMBRANE SYSTEM है। क्लियर? अब यार, अब थोड़ी सी मैं इसको थोड़ा सा स्पेस बनाता हूँ। Let me put some space, but from where, let me do here.
अब, अब इसके जो पार्ट्स हैं दोस्तों, पार्ट्स क्या है, पार्ट्स, पार्ट्स, ये अगर मैं ENDOMEMBRANE SYSTEM के पार्ट्स की बात करता हूं, ENDOMEMBRANE SYSTEM के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स, पार्ट्स, कंपोनेंट्स को मैं बोलता हूं पार्ट, क्या बोलता हूं कंपोनेंट्स को मैं क्या बोलता हूं, इट्स अ पार्ट्स, कंपोनेंट। तो एक पता है ये जो स्ट्रक्चर है, ये, ये जो ट्यूब है ना, देख रहे हो, ये ट्यूब, ये ट्यूब, ये ट्यूब जो है ये कहलाता है सिस्टर्ने। क्या कहलाता है, सिस्टर्ने, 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 सिस्टर्नी, ठीक है। क्या कहलाता है दोस्तों, दिस इज कॉल्ड आता है सिस्टर्नी, नहीं सिस्टर्नी, ओके। ये सिस्टर्नी ही एरिया था जहां पे राइबोसोम जो है वो एम्बेडेड थे, जहां पे राइबोसोम आपका अटैच था, ठीक है। ये जो राइबोसोम बाहर है वो अंदर की तरफ है, दिस इज जस्ट समझने के लिए, ठीक है। ये जो राइबोसोम थे वो इस तरह से अटैच होते हैं मेम्ब्रेन के ऊपर, ये मेम्ब्रेन के ऊपर, सॉरी, ये मेम्ब्रेन के ऊपर ऐसे, ऐसे ऊपर ऐसे अटैच्ड होते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, इस तरह से मेम्ब्रेन के ऊपर जो होते हैं वो अटैच्ड होते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं सरफेस पे, किस पे, सरफेस पे, सरफेस पे अटैच होते हैं। ये हिस्सा जो है ना, ये हिस्सा ये कहलाता है सिस्टर्नी। तो एक हिस्सा आपका हो गया सिस्टर्ने, ठीक है। दूसरा हिस्सा जो है ना, ये आपको जो देखेंगे, ये, ये जो हिस्सा है, अब ये मैं ENDOPLASMIC RETICULUM के बारे में अब डिटेल, ईएमएस हमारा हो गया। अब ENDOPLASMIC RETICULUM का जो है ना उसको थोड़ा सा डिटेल में हम लोग देखते हैं। अब एक एक ऑर्गेनेल को हम एक एक करके देखेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा ईएमएस सिस्टम क्लियर हो गया। अब हम ENDOPLASMIC RETICULUM के हिस्से को देखेंगे। अब ये एक, ये क्या हो गया, सिस्टर्ने, ओके, क्या हो गया ये सिस्टर्ने। ये ENDOPLASMIC RETICULUM जो है, ENDOPLASMIC RETICULUM, ENDOPLASMIC RETICULUM, ये एक यहाँ पे ट्यूब होता है, ट्यूब जो कि इसके साथ जुड़ा भी हो सकता है और इसके साथ अलग भी हो सकता है, ट्यूब, ठीक है, ट्यूब। तो एक हिस्सा इसका जो है ट्यूब वाला है, जिसको हम लोग बोलते हैं ट्यूब्यूल्स। क्या बोलते हैं, ट्यूब्यूल्स। क्या बोलते हैं, ट्यूब्यूल्स, ट्यूब्यूल्स, क्या बोलते हैं, ट्यूब्यूल्स। एक सिस्टर्ने, एक ट्यूब्यूल्स, एक क्या हो गया, ट्यूब्यूल्स। और उसके बाद जो है एक हिस्सा जो आपका होता है वो है क्या है, क्या है, आपने देखा वेजिकल्स, वेजिकल्स, ये वेजिकल्स, ये वेजिकल्स, ठीक है, जो इसी का पार्ट है, इसी का कंपोनेंट है, दैट इज वेजिकल्स, that is vesicles, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ENDOPLASMIc RETICULUM का, ENDOPLASMIc RETICULUM की बात मैं कर रहा हूं, ENDOPLASMIc RETICULUM बहुत आसान है। ENDOPLASMIc RETICULUM आप अगर देखें तो एक हो गया सिस्टर्ने, सिस्टर्ने, एक हो गया ट्यूब्यूल्स, तो एक हो गया vacuole, ठीक है। तो सी टीवी, कौन सा टीवी? सी टीवी। ENDOPLASMIC RETICULUM का जो कंपोनेंट है वो कौन से हो गए? इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सी टीवी है? सी टीवी है, सिस्टर्ने, ट्यूब्यूल्स एंड vacuole, ये इसके इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है, इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है। तो जैसा कि मैं बताया कि अगर मैं एक सी टीवी सिस्टर्ने की बात करूं तो ये दोस्तों जो है ना, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ये जो, ये जो सिस्टर्ने है, इस सिस्टर्ने को थोड़ा सा मैं इसको और अलग सेपरेट बना के दिखाता हूं मैं आपको, सेपरेट। ये क्या है, ये जैसे सपोज करिए कि ये सिस्टर्ने वाला हिस्सा है, सिस्टर्ने, ठीक है। ये देखिए, ये अगर हिस्सा ट्यूबुल्स का सिस्टर्ने है, ठीक है, इसको ज़रा समझिए, वाह। तो ये सिस्टर्ने जो है, ये सिस्टर्ने, ये सिस्टर्ने, ये सिस्टर्ने, ये सिस्टर्ने, इसका ये वाला हिस्सा हमने, ताकि आपको समझ में आ जाए। इसके ऊपर जो मैंने बोला ना कि राइबोसोम्स होते हैं, तो ये सिस्टर्ने में सबसे पहले तो राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं। तो सिस्टर्ने में क्या प्रेजेंट होते हैं? राइबोसोम्स। क्या प्रेजेंट होते हैं? राइबोसोम्स। देखिए ये क्या प्रेजेंट है? राइबोसोम्स, राइबोसोम्स। और ये राइबोसोम्स आपको पता है यूकैरियोटिक है, तो कौन सा होगा? 80 वाला, eighty S, eighty S, eighty S, eighty S. Okay, clear? Eighty S, eighty S, eighty S, eighty S, ठीक है। अब यार ये जो आपका एटी एस है, ठीक है, और ये कौन सा हिस्सा है? ये है आपका सिस्टर्ने, सिस्टर्ने एक जो पहला कंपोनेंट है सिस्टर्ने, सिस्टर्ने है, ठीक है। अब इस राइबोसोम के बारे में अगर हमें बताऊं, ये राइबोसोम, राइबोसोम आपको पता है राइबोसोम एटीएस के दो कंपोनेंट, दो हिस्से हैं उसके। एक क्या है, एक बड़ा वाला हिस्सा, एक क्या है, ये देखिए मैं इधर दिखा रहा हूं, एक इसका जो है बड़ा वाला सब यूनिट, दो यूनिट है, क्या है, दो यूनिट है, दो इसके यूनिट होते हैं, एक बड़ा यूनिट और एक छोटा यूनिट, एक बड़ा यूनिट और एक छोटा यूनिट राइबोसोम का है। और ये आपका इस पे जो है ये सिस्टर्ने के साथ चिपका हुआ है, क्या है, सिस्टर्ने के साथ दोस्तों चिपका हुआ है, ये, ये सिस्टर्ने वाले ट्यूब के साथ चिपका हुआ है।
अब ये जो आपको पता है कि ये फोर्टी एस और ये सिक्सटी एस यूकैरियोट मिलकर एट्टी एस बनाते हैं। ये जो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक को, इसको याद करने की चीज़ है, ये भी ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको मैं बताऊँ, ये जो हिस्सा है ना, ये, ये जो हिस्सा है यहाँ पे, ये, ये जो चिपका हुआ है, चिपका हुआ है, एक्चुअली यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ना प्रोटीन होती है, बहुत important protein, important protein, important protein, that is called ribo, ribophorin, ribophorin क्या है? राइबोफोरिन क्या है? राइबोफोरिन वन एंड टू बोलते हैं, वन एंड टू राइबोफोरिन, जो कि एक ग्लाइकोप्रोटीन है, ग्लाइकोप्रोटीन है, प्रोटीन है। ये एक्चुअली इसको आप कहिए कि ग्लू है, ये ग्लू है, ये ग्लू है जो यहां से यहां चिपकाया रहता है, यहां से यहां पे चिपकाया रहता है, और यहीं पे आपको पता है कि ट्रांसक्रिप्शन होता है, तो ये यहां पे चिपकाया रहता है, ठीक है। और एमआरएनए से प्रोटीन जो बना था वो ट्रांसलेशन था, वो बाद में बताएंगे। तो ये आपका जो है राइबोफोरिन, इससे जो है ये चिपका होता है। तो ये एक पार्ट, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है कि ये राइबोफोरिन है। क्या है? राइबोफोरिन है। तो आपको मैं बताया हूं कि राइबोफोरिन ये हो गया, और दोस्तों एमआरएनए, एमआरएनए जो है ये यहां से होके जाता है, और फिर ये एमआरएनए इस राइबोसोम के जरिए जो है आपको पता है कि प्रोटीन सिंथेसिस होती है, प्रोटीन सिंथेसिस। तो इसका मतलब सिस्टर्ने का एक और काम क्या हुआ, पहला काम तो चिपकाया राइबोफ्लोरिन, दूसरा काम क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है, सिंथेसिस में हेल्प, प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। देखिए यहीं पे पता ही है आपको प्रोटीन की सिंथेसिस होती है, क्योंकि यहाँ पे ये अटैच होता है, ये, ये इससे जो है बिल्कुल फर्मली अटैच्ड होता है। तो ये जब फर्मली अटैच्ड होता है ना तो वो राइबोफोरिन है। तो सिस्टर्ने में जो है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी सिस्टर्न, सिस्टर्ने में, कि ये इसको हेल्प करता है अटैचमेंट में। क्या हेल्प करता है? अटैचमेंट में। और ये एरिया जो है कौन सा रफ वाला है, क्या है दोस्तों? रफ है। अब मैं आपको बताऊं कि ये रफ है, और इस तो सिस्टर्ने का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या था कि एक तो राइबोसोम है, वो ये अटैच होता है। तो इसका मतलब सिस्टर्ने में अगर पॉइंट देखें तो पॉइंट नंबर वन सिस्टर्ने में, सिस्टर्ने का अगर देखें हम पॉइंट नंबर वन, अगर मैं यहाँ पे लिखूं सिस्टर्ने, सिस्टर्ने, ठीक है, सिस्टर्ने, सिस्टर्ने देखूं, पॉइंट नंबर वन सिस्टर्ने में क्या है, एक तो राइबोसोम, राइबोसोम, दूसरा क्या है दोस्तों, दूसरा क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस, तीसरा क्या है, वो राइबोफोरिन जो है, जो ग्लू है राइबोफोरिन, जो ग्लाइकोप्रोटीन है वो उसको जो चिपकाया रहता है। तो ये सिस्टर्ने का जो है यहाँ पे तीन इसके जो है फंक्शन है यहाँ पे। और वो, वो आपको जो है ना, जब आप अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखना होगा, ये कब दिखेगा आपको, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से जब अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखेंगे, अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखेंगे तब आपको ये चीज़ें दिखेंगी, ये आपको चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। अगर ट्यूब्यूल्स की बात करें, ये ट्यूब्यूल्स है जिस पर राइबोसोम नहीं है, तो जाहिर सी बात है ये ट्यूब्यूल्स पता है ये स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM कहलाएगा। स्मूथ, स्मूथ वाला एक्चुअली बाद में होता है और रफ वाला साथ में होता है। तो जो ट्यूब्यूल्स है ना, ट्यूब्यूल्स, दूसरा जो कंपोनेंट ट्यूब्यूल्स, ट्यूब्यूल्स है, ट्यूब्यूल्स, ये दूसरा, ये पहला, और ये जो सी टीवी, ट्यूब्यूल्स, ट्यूब्यूल्स में, सी टीवी में यानी कि ट्यूब्यूल्स वाले पार्ट में आपका क्या होगा, राइबोसोम नहीं होगा, no ribosomes, no ribosomes, no ribosomes and lipid और स्टेरॉल की सिंथेसिस होगी, लिपिड, लिपिड और स्टेरॉल की सिंथेसिस होगी, जो कि स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM का पार्ट है एक तरह से देखा जाए तो। लेकिन हम ENDOPLASMIC RETICULUM का देख रहे हैं, इसको बाद में बताऊंगा। तो ट्यूब्यूल्स, ट्यूब्यूल्स हो गया। तीसरा क्या है आपका, तीसरा क्या है आपका, वेसिकल्स। तीसरा क्या आपका, वेसिकल्स। तो वेसिकल्स क्या है, एक मेम्ब्रेन बाउंड है, स्ट्रक्चर है जिसमें कोई राइबोसोम का लेना देना कुछ है ही नहीं, नो राइबोसोम वेसिकल में, ये वेसिकल है तो कोई राइबोसोम का लेना देना नहीं है। तो इसका मतलब इसके तीन important components, cisternae, tubules and vacuole. Cisternae जो है आपको प्रोटीन सिंथेसिस राइबोसोम प्रेजेंट होता है, ट्यूब्यूल्स में नहीं होता है। VACUOLE तो एक बैग है, एक, एक जो है बाउंडेड जो है एक बैग टाइप का है और उसमें राइबोसोम का कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका जो है ENDOPLASMIC RETICULUM का जो है कुछ आपके वो कंपोनेंट हो गए, ठीक है, कंपोनेंट हो गए, इसके पार्ट्स हो गए, ठीक है। अब इस ENDOPLASMIC RETICULUM में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ज़्यादातर पूछा जाता है वो भी, क्योंकि समटाइम थोड़ा मिसकंसेप्शन हो जाता है लोगों को, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो है वो एक्चुअली ये हमने बताया कंपोनेंट वो किससे बना हुआ है, लेकिन जब ये कंपोनेंट बन जाता है ना दोस्तों, जब ये कंपोनेंट बन जाता है तो जब कंपोनेंट बन जाता है तो इनफैक्ट जो है ना ये कंपार्टमेंट का जो है फॉर्मेशन ले लेता है। किसका ले लेता है? कंपार्टमेंट का फॉर्मेशन ले लेता है।
कंपार्टमेंट क्या है? एक्चुअली ENDOPLASMIC RETICULUM में मैं आपको बताऊं, दो कंपार्टमेंट होते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट दो कंपार्टमेंट है, दो कंपार्टमेंट होते हैं ENDOPLASMIC RETICULUM में, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो एक्चुअली क्या होता है कि <coughs> ये पूरा जो ENDOPLASMIC RETICULUM है, पूरा जो है ENDOPLASMIC RETICULUM, पूरा जो आपका ENDOPLASMIC RETICULUM दोस्तों, ENDoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum, okay यार ये पता है इसमें दो कंपार्टमेंट बताया गया है, डिवाइड हुआ है कि ENDOPLASMIC RETICULUM जो है, ENDOPLASMIC RETICULUM, इसके दो कंपार्टमेंट, ये ध्यान से सुनिएगा आप, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दो कंपार्टमेंट ENDOPLASMIC RETICULUM के दो कंपार्टमेंट, ENDOPLASMIC RETICULUM के दो कंपार्टमेंट, एक ल्यूमन वाला, एक ल्यूमन कंपार्टमेंट, ठीक है, जो कि मेम्ब्रेन बाउंड है ENDOPLASMIC RETICULUM के, और एक एक्स्ट्रा ल्यूमन, एक क्या है, एक्स्ट्रा ल्यूमन कंपार्टमेंट। बहुत आसान है यार, ये जो एरिया है ना, ये, ये जो एरिया जो, जो ल्यूमन खाली है, ये ल्यूमन कंपार्टमेंट, ये क्या है, let me put in a different colour so that you should never confused. ये क्या ल्यूमन, ये क्या ल्यूमन, ये क्या ल्यूमन। तो lumen compartment is actually enclosed by endo, endoplasmic reticulum. What is enclosed? Covered by, bound by, confined by endoplasmic membrane. तो ये देखिए मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन है, ये क्या मेम्ब्रेन, डेफिनेटली ये मेम्ब्रेन है, नो डाउट मेम्ब्रेन है। अब ये दोस्तों जो मेम्ब्रेन है, इसमें जो अंदर का एरिया, जो स्पेस दिख रहा है ना, अक्सर स्पेस ल्यूमन कहलाता है, ल्यूमन, ठीक है। तो ये तो और किसके अंदर है, ये देखिए एंडोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है ना, इसी के अंदर है, इसी के अंदर है, अंदर है। लेकिन जो एक्स्ट्रा ल्यूमन होगा ना, देखिए ये बाहर, यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये जो एरिया है, ये एरिया, ये, ये जो एरिया है, ये यहाँ पे, ये, ये जो कि इन द साइटोप्लाज्म का एरिया है, this is actually extra lumen, extra lumen compartment which is the part of cytoplasm. देखिए ये एरिया तो है, कहने का मतलब ये कि अगर आपका जो है, इसको बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर सपोज करिए कि आपका ये अगर एरिया, ये अगर एरिया, ये ठीक है, ये एरिया अगर आपका ये, ये ल्यूमन है, ये ल्यूमन है अगर, तो ये बाहर का एरिया तो साइटोप्लाज्म में है ना, साइटोप्लाज्म में है, ये अंदर तो हो गया आपका ल्यूमन, और ये बाहर साइटोप्लाज्म में है, साइटोप्लाज्म में, तो ये एक्स्ट्रा ल्यूमन है साइटोप्लाज्म में, तो extra lumen is actually प्रेजेंट, वो स्पेस है जो प्रेजेंट है इन द साइटोप्लाज्म। ये कौन सा स्पेस है? ये ऐसा स्पेस है जो साइटोप्लाज्म में है और ये ऐसा स्पेस है जो ENDOPLASMIc RETICULUM के मेम्ब्रेन के अंदर है, अंदर है। तो ये हो गया। तो इसमें एक्चुअली दोस्तों मैं आपको बताऊं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि एक तो तीन पार्ट्स होते हैं। पार्ट्स हो गया जिससे ये बना हुआ है, ठीक है, कंपोनेंट। और अब बनने के बाद जो कंपार्टमेंट बनता है ना, जैसे पार्ट्स है, कोई गाड़ी का है तो कोई पार्ट्स इससे इससे बन के फिर वो गाड़ी बना, फिर आगे की सीट पीछे की सीट, तो उसी तरह कंपार्टमेंट और, और कंपोनेंट में यही फ़र्क है। तो ये आपका ल्यूमन और ये एक्स्ट्रा ल्यूमन। लेकिन जब पार्ट्स की बात करेंगे तो C T V, cisternae, tubules and vesicle, ये इसके पार्ट्स हैं जो मैंने आपको अभी बताया। तो ये आपका जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है, ये आपको मैंने यहाँ पे डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है, ये आपको डिस्क्राइब कर दिया हमने। तो हमने जहाँ पे हमने बताया कि अगर वो एरिया जहाँ पे आपका वो एरिया जहाँ पे राइबोसोम नहीं है वो तो स्मूथ होगा, यानी कि अगर इन शॉर्ट बोले, अगर, अगर मैं बात करूं कि, uh, let us, uh, looks few difference between the, uh, rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum, ठीक है, स्मूथ ENDOPLASMIc RETICULUM, ठीक है। तो अगर मैं एक तरफ डालता हूँ, एक तरफ डालता हूँ, आ, smooth, uh, sorry rough endoplasmic reticulum, rough, rough, rough endoplasmic reticulum, और एक तरफ जो है अगर मैं देखूं smooth endoplasmic reticulum, smooth, smooth endoplasmic reticulum, क्या है, स्मूथ ENDOPLASMIc RETICULUM. तो अगर इसका मैं इन दोनों के बीच का अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंस की बात करूं तो आपको पता है कि जो आपका रफ ENDOPLASMIc RETICULUM है, रफ, ये तो नो डाउट अगर ये सपोज करिए सिस्टर्ने है, इसका पार्ट इन, तो ये जो है जहाँ पे आपके राइबोसोम्स लगे हुए हैं, यानी कि राइबोसोम्स लगा हुआ है, ठीक है, राइबोसोम्स लगा हुआ है। और ये ट्यूब जो है जिसमें राइबोसोम्स नहीं है, तो इसमें राइबोसोम्स होता है और इसमें राइबोसोम्स नहीं होते हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या हो गया कि ribosome present, ribosomes, ribo, ribosomes present, ribosomes absent, Ribosomes absent. Of course ribosome में क्या था, ये चिपका हुआ जो ग्लू सिस्टम था वो था राइबोफोरिन, राइबोफोरिन जो कि एक ग्लाइकोप्रोटीन है, जो गोद है हमारा, जो ग्लू इसको मेम्ब्रेन से अटैच करता है राइबोसोम में, और यहाँ राइबोफोरिन एब्सेंट है, राइबोफोरिन एब्सेंट है, माने इसका मतलब एब्सेंट है। आ, और ये ज़्यादातर जो है आपका ये, ये एक्चुअली ये सिस्टर्ने कहलाता है, और ये जो है जहाँ राइबोसोम है, और ये जो कहलाता है वो ट्यूब्यूल्स, ये ट्यूब्यूल्स का हिस्सा है, ट्यूब्यूल्स का हिस्सा जो मैंने बताया था ट्यूब्यूल्स जिस पर राइबोसोम नहीं थे, ठीक है, जिस पर राइबोसोम्स नहीं थे, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आखिर कौन-कौन सी सेल्स हैं जिसमें रफ ENDOPLASMIC RETICULUM का ज़्यादा रोल है, ज़्यादा मतलब कि एबंडेंटली प्रेजेंट है। जैसे कि अगर आपको मैं बताऊं एलपीजी, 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 ठीक है। तो अगर मैं ये कहूँ कि, अ, एक्चुअली क्या है ना कि सेल्स के हिसाब से जहाँ पे प्रोटीन बहुत ज़्यादा चाहिए, जहाँ पे लिपिड ज़्यादा चाहिए, वहाँ स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM ज़्यादा होगा। जहाँ पे प्रोटीन का ज़्यादा फैक्ट्री होगी, जहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होगा, सिक्रीशन होगा, जहाँ प्रोटीन सिंथेसिस बहुत ज़्यादा चाहिए, वहाँ पर रफ ENDOPLASMIC RETICULUM जो है ना वो ज़्यादा इंगेज होगा, वो ज़्यादा एबंडेंट प्रेजेंट होगा, एबंडेंटली प्रेजेंट होगा। तो दोस्तों रफ एंडोप्लाज्मिक जो है ना, जो लीवर है, एल से लीवर, लीवर, और ये पैंक्रियाज, पैंक्रियाज एंड ये गॉबलेट CELL. गॉबलेट CELL आपको पता है, गॉबलेट CELL क्या है, वो इंटेस्टाइन जो है, इंटेस्टाइन का जो म्यूकोसा होता है, म्यूकोसल सेल्स जो होती है ना, म्यूकोसल सेल्स जो एब्जॉर्ब करती है डाइजेशन में और एब्जॉर्प्शन में, वो गॉबलेट CELL कहलाती है। क्या कहलाती है? गॉबलेट सेल्स। दोस्तों यहाँ पे प्रोटीन की बड़ी रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे प्रोटीन की बड़ी रिक्वायरमेंट है, प्रोटीन की बहुत रिक्वायरमेंट है। तो इसीलिए ये जो रफ एंडोप्लाज्मिक जो है ना, एबंडेंटली जो है liver, pancreas and goblet cell, goblet cells में ये पाई जाती हैं। लेकिन स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM की बात करें, जहां पे हमको बेसिकली क्या चाहिए, लिपिड चाहिए। क्या चाहिए यहाँ पे? लिपिड। एक्चुअली स्मूथ क्या क्या करता है, जैसे ग्लाइकोजन का फॉर्मेशन, ग्लाइकोजन, लिपिड का फॉर्मेशन, लिपिड का फॉर्मेशन, स्टेरॉयड हार्मोन का फॉर्मेशन, किसका? स्टेरॉयड हार्मोन का फॉर्मेशन, स्टेरॉयड हार्मोन का फॉर्मेशन, लिपिड का फॉर्मेशन, ग्लाइकोजन का फॉर्मेशन ये करता है। तो वो जो टिश्यू जैसे एडिपोज टिश्यू है, adipose tissue, adipose tissue, adipose यानी कि fat cell, fat cell, fat cell, कहने मतलब कि जो जहां पे है उसकी ज्यादा होगा। स्मूथ में लिपिड अगर हमें कहीं चाहिए, जैसे कि मसल्स में, मसल्स में, मसल्स में भी जो है स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM का बहुत ज़्यादा रोल होता है। लीवर CELL में भी चाहिए, एड्रिनल कॉर्टेक्स में भी चाहिए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारा होता है। लेकिन एक जो बड़ा क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एक जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पर आप ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये पता है ये जो स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM है ये स्केलेटल, स्केलेटल, स्केलेटल मसल्स और कार्डियक मसल में, कार्डियक मसल में ये बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन इसमें इसका नाम जो है ना सार्कोप्लाज्मिक, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं। रेटिकुलम क्या बोलते हैं? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो कैल्शियम भरा रहता है और कैल्शियम क्या करता है, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है। आपको मालूम है ना कि ये जो सार्कोप्लाज्मिक होता है वो बेसिकली मसल के कॉन्ट्रैक्शन में, याद रखिएगा मसल्स के, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में, ये मसल्स है, मसल्स है, इस पे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है ना वो कैल्शियम का बैग है जो स्मूथ एंडोप्लाज्म है। जब कैल्शियम आता है इसके अंदर और वो कालमोडुलिन से वो फंग-, वो अलग सिस्टम है, तो ये मसल के कॉन्ट्रैक्शन में, मसल्स के, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है, मटर, मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है। तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम एक्चुअली स्केलेटल और कार्डियक मसल में इसलिए पाया जाता है क्योंकि वहां पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कॉन्ट्रैक्शन के लिए, मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए, तो उसको इन जगह पे, इन CELL में, इसको हम सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। क्या कहते हैं? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, जो कैल्शियम और मसल कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प करता है। तो ये सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM का दूसरा नाम है सार्कोप्लाज्मिक, जो कि स्केलेटल मसल्स में इसका जो है इन्वॉल्वमेंट सबसे ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा होता है। तो ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस था इसके रफ ENDOPLASMIC RETICULUM में और स्मूथ ENDOPLASMIC RETICULUM में, ये सबसे ज्यादा इसका डिफरेंस था। ठीक है, अब आगे हम बात करते हैं Golgi apparatus की।